स्वागत है आप सभी का इस बुलेटिन में। तो आज सावन की शिवरात्रि है। शिवालयों में भक्तों की भारी भीड़ इस वक्त जुटी हुई है। हर ओर बम बम भोले की गूंज सुनाई दे रही है। धार्मिक मान्यता है कि आज महादेव की विधिवत पूजा की जाती है। विशेष लाभ आज के दिन प्राप्त होता है भक्तों को और जीवन में आ रही समस्याएं भक्तों की दूर होती हैं। सावन माह की शिवरात्रि पर भगवान शिव को भांग और धतूरा जरूर अर्पित करें, इससे महादेव प्रसन्न होते हैं। तो आज महादेव को प्रसन्न करने की तैयारी है। आज हम आपको बता दें कि कावड़ मेले का एक तरह से समापन हो जाएगा इस शिवरात्रि में जल चढ़ाने के बाद, लेकिन कहा यह जाता है कि महादेव को प्रसन्न करना है तो आज बेलपत्र, भांग, धतूरा ये सभी चीजें चढ़ाई जाती हैं। जलाभिषेक करता है। जो कावड़िए जल लेकर निकले थे हरिद्वार से, वो अपने अपने शिवालयों में आज जल अर्पित करेंगे बाबा भोलेनाथ को। और आज का दिन बेहद खास है। एक सौ आठ मंत्र का जाप करेंगे तो बाबा भोले प्रसन्न होंगे। सारे शिवालयों में इस वक्त इसी तरह से भीड़ देखी जा रही है। तमाम लोग सुबह तड़के से ही बाबा भोलेनाथ के जलाभिषेक, दुग्धाभिषेक के लिए पहुंचे हुए हैं और शिव की भक्ति में इस वक्त लीन पूरा प्रदेश दिखाई दे रहा है। और अलग अलग जगहों पर किस तरह से भगवान को पुष्प अर्पित कर रहे हैं लोग, पहुंच रहे हैं, अपने भक्ति भाव को भगवान के सामने दर्शा रहे हैं। बातचीत करने के लिए हमारे तमाम सहयोगी जुड़ गए हैं। इस वक्त वाराणसी से उपेंद्र द्विवेदी हैं, मेरठ से उमेश श्रीवास्तव और हरिद्वार से पुलकित शुक्ला हमारे साथ हैं। सबसे पहले बाबा भोले की नगरी वाराणसी में ही चलते हैं, उपेंद्र का रुख करते हैं। उपेंद्र, आज सावन की शिवरात्रि है, आज का विशेष महत्व होता है और देखिए भोलेनाथ को प्रसन्न करना बहुत मुश्किल नहीं है, लेकिन कहते हैं कि आज अगर विशेष पूजा की जाए तो विशेष फलदायी भी होता है वो भक्तों के लिए।
बिल्कुल, देखिए शंकर की नगरी काशी में आज आपको हर होर बम बम भोले सुनाई दे रहा होगा। जैसा कि आप खुद भी बता रहे थे दर्शकों को कि आज से सावन में जो कांवड़ यात्रा है उसका एक तरीके से समापन हो जाता है। हम बात भी कर लेते हैं कुछ लोगों से यहाँ पर, लेकिन ये कांवड़ यात्रा चलती रहती है लगातार और बात भी कर लेते हैं। तो आज का दिन कितना महत्वपूर्ण हो जाता है आप कांवड़ियों के लिए?
बहुत अच्छा दिन होता है, बहुत अच्छा।
है? बाबा के जल चढ़ा ले लू?
हाँ, चढ़ा ली।
हाँ? होगा लो तो फिर एक बार हो जाए हर हर महादेव। एक बार हर हर महादेव। कहाँ से आए आप लोग?
ये प्रयागराज।
बहुत अच्छा लगता है। सुना देंगे बाबा का भजन कुछ सुनाइए। बाबा का भजन। बाबा
बोल बम बोल बम बम बोल बम।
बोल बम कहाँ से आए बाबा? कहाँ से आए?
प्रयागराज से आए हुए हैं हम।
कहाँ से आए? तो कुछ बा, बाबा का भजन सुना देंगे कुछ बाबा का। हाँ हाँ
बाबा सबका सहारा एक भोले बाबा।
हाँ, कुछ सुनाएंगे बाबा का भजन?
अरे गोरा पूछे भोला से, भांग में कुछ कुछ मिला दिया।
अच्छा, हाँ, फिर?
हाँ, अब बोलिए पार्वती पता है हारा हारा।
महादेव।
टन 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 गांजा भांग एक चिलम में बाबा धाम।
तो आप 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 कहाँ से आई हैं? दर्शन हो गए आपके?
हाँ, हम इलाहाबाद से आए हैं।
दर्शन हो गए? तो चाची कुछ भोले का भजन सुना देंगी?
मेला भोले का
हम तो बाबा के
हाँ
लगा बीच दरबार, कंवरिया बोल रहे जयकार, बोल बम।
कुछ कुछ सुनाइए।
ए हो ए हो भोले
हम तो बाबा के भरोसे
हाँ, उसका भजन सुनिए।
की।
चलते हैं, हम तो बाबा के भरोसे चलते हैं, दुनिया वाले क्या जाने, हम तो बाबा के भरोसे चल।
हाँ सुनाइए और से। हर हर महादेव। आप आप आपके दर्शन हो गए?
नहीं, अभी नहीं, अभी अभी आए हैं दर्शन।
अभी आए हैं आप? कहाँ से आए आप लोग?
एक ही नारा एक ही नाम, जय श्री राम जय श्री राम।
फर्रुखाबाद से, फर्रुखाबाद से, फर्रुखाबाद से आए।
हैं? फर्रुखाबाद से दर्शन करने के लिए आए हैं। इस खास खास सावन की शिवरात्रि का क्या महत्व सुना है आप लोगों ने?
अरे बहुत महत्व सुना है, इसीलिए तो आए दर्शन करने बाबा जी के।
जी जी, तो दर्शन करके ही जाएंगे।
हाँ,
कोई बाबा का कोई बाबा का भजन सुना सकती है कोई?
नहीं अभी तो नहीं आता है।
जी, कोई बाबा का भजन ओम नमः शिवाय कुछ सुना सकते हैं? बाबा कोई भजन सुना सकती है?
बिल्कुल, तो बाबा भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए लोग पहुंचने शुरू हो गए हैं।
आप कहाँ से कांवड़ लेके आ रही हैं?
अलग अलग जगहों से लोग पहुंच रहे हैं और खास तौर पर भोलेनाथ की नगरी वाराणसी में आज विशेष तौर पर पूजा अर्चना की जाती है। मेरठ से उमेश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उमेश, आप किस मंदिर में हैं और बाबा भोलेनाथ की पूजा अर्चना के लिए आज लोग सुबह तड़के से पहुंचने शुरू हो गए हैं। वैसे तो सावन उन्नीस तारीख को यानी उन्नीस अगस्त को खत्म हो रहा है, लेकिन आज जो कांवड़ यात्रा है उसका समापन हो जाएगा और जो कांवड़िए हैं वो जल लेकर हरिद्वार से चले हैं, अपने अपने शिवालय में आज डालने वाले हैं। तो किस तरह से जोश उत्साह आज के दिन जो कांवड़िए हैं उनमें और जो शिव भक्त हैं उनमें?
जी हाँ, देखिए, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम। और यही मंत्र चहुओर यही सुनाई दे रहा है। हर हर महादेव का जयघोष सुनाई दे रहा है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की धरती पर कांवड़ियों का सैलाब धीरे धीरे मंदिरों की ओर रुख कर रहा है। औघड़नाथ मंदिर में कांवड़ियों का सैलाब नजर आ रहा है। बिल्लेश्वर नाथ महादेव मंदिर में कांवड़ियों का सैलाब नजर आ रहा है। और यहाँ की तस्वीर आप देखिए कि किस तरह से यहाँ पर नन्हे नन्हे कांवड़िए यहाँ मौजूद है। हर हर महादेव का जयघोष यहाँ पर हो रहा है। इन तस्वीरों को देख करके आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर सभी में जबरदस्त जोश दिख रहा है। उत्साह और उमंग से लबरेज है कांवड़िए और हर हर महादेव के जयघोष के साथ ये सभी कांवड़िए आज शिव मंदिर पहुंचे हैं और भोले बाबा को हाजिरी का जल चढ़ा रहे हैं। आप क्या कहेंगे, आज कितना शुभ दिन है और आज आप लोग यहाँ पर बाबा के दरबार में हाजिरी का जल चढ़ाने के लिए आए हैं, तो निश्चित तौर पर आज महादेव हर इच्छा पूर्ण करेंगे।
पूर्ण करेंगे महादेव। महादेव ही एक ऐसे हैं जो हर हर आदमी की हर इच्छा पूरी करेंगे।
हाँ, क्या कहेंगे मैडम, आप बच्चों के साथ कांवड़ लेकर के आई हैं तो डेफिनेटली आज का दिन बहुत बड़ा दिन है और भोलेनाथ हर मन्नत पूरी करेंगे, हर मनौती पूर्ण करेंगे।
जी।
जी बिल्कुल, भोले बाबा हर मनोकामना पूरी करेंगे।
क्या कहेंगे आप लोग कहां से आए? हरिद्वार से लेकर गंगा जल लेकर यहाँ पहुंचे हुए हैं। आज बहुत शुभ दिन है। आज के बारे में आप लोग इंतजार करते रहते थे। सैकड़ों किलोमीटर की पैदल यात्रा और सैकड़ों किलोमीटर की पैदल यात्रा करने के बाद आप लोग आज महादेव के दर्शन करने के लिए पहुंचे हुए हैं। आज भक्त और भगवान का मिलन हो रहा है।
हाँ जी।
क्या कहेंगे आप, आज कितना शुभ दिन है? आप थोड़ा सा आगे आइए, क्या कहेंगे आज कितना शुभ दिन है और आज बाबा के दरबार में हाजिरी का जल चढ़ रहा है। लाखों करोड़ों की संख्या में कांवरिये पश्चिमी उत्तर प्रदेश की धरती से होकर गुजरे। बहुत शुभ दिन है, आज भक्त और भगवान का मिलन है।
बहुत बहुत शुभ दिन है, बहुत अच्छा दिन है आज। बाबा की कृपा से हम बाबा के चालीस साल से दर्शन कर रहे हैं और बाबा का ऐसा चमत्कार देखा है। बाबा जो बाबा के चमत जल से जो जो जल चढ़ाता है, जो दो लोटे ही जल चढ़ाता है, उसे वो मनोकामना पूरी होती है और जो मन चाहे फल मिलता है।
बिल्कुल, बाबा के को जो जल चढ़ा देता है उमेश, बाबा प्रसन्न हो जाते हैं, उसकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं।
इन बच्चों को देखिए, बच्चों क्या कहेंगे आप?
तमाम लोग पहुंचे हुए हैं, आज शिव भक्ति में लीन लोग दिखाई दे रहे हैं।
हमारी हर मन्नत पूरी करते हैं, वो बहुत ही अच्छे हैं, तो इसलिए हम उनकी कांवड़ लेके आए।
हरिद्वार से पुलकित भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। पुलकित, अगर हरिद्वार की बात की जाए, लोग वहां से जल लेकर अपने अपने शिवालयों में आज अर्पित करेंगे। आज सावन की शिवरात्रि है और किस तरह से आज हर की पैड़ी या बाकी घाटों पर भक्त दिखाई दे रहे हैं, मंदिर शिवालयों में किस तरह से भक्त उमड़ रहे हैं आज इस शिवरात्रि के मौके पर?
नगरी हरिद्वार में जो शिवालय है, सभी शिवालयों में सुबह चार बजे से श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ रही है। हम कनखल के दक्षेश्वर महादेव मंदिर में मौजूद हैं। दक्षेश्वर महादेव मंदिर का नजारा मैं दिखाना चाहूंगा कि कितनी लंबी कतारें यहाँ पर भक्तों की लगी हुई हैं। सुबह चार बजे से ये सिलसिला यहाँ पर जारी है। दो कतारें मंदिर प्रबंधन की ओर से लगाई गई है ताकि व्यवस्थित रूप से जितने भी श्रद्धालु हैं वो मंदिर में अंदर जाकर प्रवेश कर सके और मंदिर में प्रवेश करने के बाद मंदिर में जलाभिषेक कर सके, रुद्राभिषेक कर सके। जो भगवान शिव के भक्त हैं वो लगातार न सिर्फ स्थानीय लोग बल्कि क्योंकि हरिद्वार में अभी कांवड़ मेला चल रहा है, कांवड़ मेले में इस बार भी पहले की तरह ही चार करोड़ श्रद्धालु इस बार धर्मनगरी हरिद्वार पहुंचे और यहाँ से गंगा जल लेकर जो है रवाना हुए हैं। और कई स्थानीय लोगों के अलावा कई शिव भक्त कांवड़िए भी है जो यहाँ पर गंगा जल के लिए पहुंच रहे हैं। कनखल के दक्षेश्वर महादेव मंदिर की अगर बात करें तो दक्षेश्वर महादेव मंदिर का इतिहास बहुत पौराणिक है। इसमें मान्यता है कि भगवान शिव सावन के पूरे एक महीने इसी मंदिर में विराजते हैं और इसीलिए दूर दूर से श्रद्धालु यहाँ पर पहुंचते हैं। कुछ श्रद्धालु भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करने का प्रयास करेंगे। कहाँ से आप? नहीं, हरिद्वार में रहता हूँ। आप आप दक्षेश्वर मंदिर में आए हैं, किस तरह की यहाँ पर देख रहे हैं, कितनी भीड़ भाड़ है, कैसे पूजा? यहाँ बहुत ही भीड़ है, तो आप बाहर से ही
बिल्कुल, तो भीड़ भाड़ बहुत है।
पूरे हरिद्वार।
जो बड़े शिवालय हैं वहां पर लोग पहुंच रहे हैं, भगवान शिव को जल अर्पित कर रहे हैं, दुग्ध अर्पित कर रहे हैं। जो भी भगवान शिव को पसंद है वो सभी अर्पित करके भगवान शिव से आज शिवरात्रि के मौके पर आशीर्वाद दे रहे हैं। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुटने के लिए। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। तो सी एम योगी आदित्यनाथ आज कांवड़ यात्रा मार्ग का हवाई सर्वेक्षण करने वाले हैं, साथ ही कांवड़ियों पर पुष्प वर्षा भी करेंगे।
सी एम सुबह बताया जा रहा है कि ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट से लेकर बारह बजकर पच्चीस मिनट तक हवाई सर्वेक्षण करेंगे। सी एम योगी मेरठ के औघड़नाथ मंदिर, बागपत के पूरा महादेव मंदिर और गाजियाबाद के दुधेश्वर महादेव मंदिर पर कांवड़ियों पर पुष्प वर्षा करते दिखाई देंगे। तो आज सावन की शिवरात्रि, आज के बाद जो कांवड़िए हैं आ, उनके लिए कहते हैं कि जो मेला है वो खत्म हो जाएगा। हालांकि जो सावन है वो उन्नीस अगस्त तक चलेगा, रक्षाबंधन तक, लेकिन आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद इन यात्रा मार्गों पर आ, हवाई सर्वेक्षण करेंगे और साथ ही साथ इन कांवड़ियों पर पुष्प वर्षा करते भी दिखाई देंगे। और योगी सरकार के निर्देश पर कांवड़ियों पर जगह जगह पुष्प वर्षा की गई। हम आपको तीन जगहों की तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये तस्वीरें हैं गाजियाबाद, मेरठ, बागपत की। तीनों जगह पर कांवड़ियों पर पुष्प वर्षा की गई। जिला प्रशासन की ओर से कांवड़ियों पर फूल बरसा गए। ये तीन तस्वीरें गाजियाबाद, मेरठ और बागपत। और आ, अगर बात की जाए, हरिद्वार से लोग आ, जल लेकर आते हैं और ये जो पूरा रास्ता है यहाँ पर कांवड़ियों का रेला रहता है। और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा था जिस तरह से उसको आ, अमल में लाया वहां के प्रशासन ने, गाजियाबाद, मेरठ और बागपत में कल ये इस तरह की तस्वीर देखने को मिली जहां पर आ, हवाई सर्वेक्षण किया गया, जो प्रशासनिक अधिकारी थे और उनकी तरफ से पुष्प वर्षा भी की गई। और अब बात कुछ और खबरों की कर लेते हैं। तो अयोध्या में बारह साल की बच्ची से गैंगरेप का आरोपी सपा नेता मोइन खान अरेस्ट हो चुका है, जिसकी गूंज सदन में भी सुनाई दी। विधानसभा में सी एम योगी ने कहा कि गैंगरेप का आरोपी मोइन खान अयोध्या के सांसद अवधेश प्रसाद की टीम का सदस्य है और अवधेश प्रसाद के साथ ही रहता है। सी एम योगी ने आगे कहा कि समाजवादी पार्टी ने मोइन खान पर कोई कार्रवाई नहीं की, ऐसे में इस मामले को हल्के में नहीं लिया जा सकता।
अयोध्या के सांसद की टीम का सदस्य है। बारह वर्षीय एक नाबालिग बच्ची के साथ दुष्कर्म का कृत्य में शामिल पाया गया।
विश्व की सबसे बढ़िया नगरी अगर कोई बना करके दिखाएंगे तो वो अयोध्या नगरी होगी।
जिस अयोध्या को अखिलेश यादव वर्ल्ड क्लास की नगरी बनाने का दावा कर रहे थे, वो अखिलेश उसी अयोध्या में गैंगरेप कांड पर चुप्पी साधे बैठे हैं।
मोइन खान जो समाजवादी पार्टी का नेता है, अयोध्या के सांसद की टीम का सदस्य है, बारह वर्षीय एक नाबालिग बच्ची के साथ दुष्कर्म का कृत्य में शामिल पाया गया।
जिस शख्स पर अयोध्या में गैंगरेप का आरोप लगा है, जिस शख्स की गिरफ्तारी गैंगरेप के आरोप में हुई है, वो मोइन खान फैजाबाद के सपा सांसद अवधेश प्रसाद की टीम का सदस्य है।
अभी तक समाजवादी पार्टी ने उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं की है। मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि ये सब क्या है।
अब क्या ये कोई समाजवादी पार्टी ना बोले?
अयोध्या में बारह साल की नाबालिग बच्ची से रेप के मामले में सीएम योगी आदित्यनाथ ने समाजवादी पार्टी पर तीखा हमला बोला है। सीएम योगी ने कहा कि समाजवादी पार्टी ने अपने आरोपी नेता मोइन खान पर कोई कार्रवाई नहीं की। ये मामला तो अति पिछड़ी जाति की बच्ची से जुड़ा हुआ है।
अयोध्या का यह मामला है जिसमें अयोध्या में मोइन खान, जो समाजवादी पार्टी का नेता है, अयोध्या के सांसद की टीम का सदस्य है, बारह वर्षीय एक नाबालिग बच्ची के साथ दुष्कर्म का कृत्य में शामिल पाया गया। अभी तक समाजवादी पार्टी ने उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं की है। मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि ये सब क्या है। अब क्या ये कोई समाजवादी पार्टी ना बोले? आपका एक्टिव मेंबर है, आपके सांसद के साथ बैठ रहा है, खा रहा है, उनके साथ चल रहा है, लेकिन इस प्रकार के, और यह अति पिछड़ी जाति से जुड़े हुए एक बालिका से जुड़ा हुआ मामला है।
आरोपी मोइन खान भदरसा से समाजवादी पार्टी का नगर अध्यक्ष है और नेतागिरी के दम पर कई प्रॉपर्टी भी बना चुका है, जिस पर अब बुलडोजर एक्शन की भी मांग हो रही है। लेकिन उससे इतर सवाल समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष से पूछे जा रहे हैं। समाजवादी पार्टी से फैजाबाद के सांसद अवधेश प्रसाद से पूछे जा रहे हैं, आखिर ऐसे अयोध्या को वर्ल्ड क्लास नगरी बनाएंगे?
अयोध्या रेप केस में समाजवादी पार्टी के नेता का नाम आया है।
जो आएगा अपराधी कोई भी हो, वैसे भी सपा का तो अपराधियों से जन्मजात रिश्ता है।
जो किसी के यहाँ नौकरी मांगने के लिए गए, नौकरी के नाम पर इस तरीके से यौन उत्पीड़न करना, यौन शोषण करना गलत बात है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस पर संज्ञान में लिया है। ये तो जाति और धर्म से ऊपर उठ के मामला है, सामाजिक मामला है। इसमें उनको ऊपर आकर के उठ करके बोलना चाहिए। ये गलत काम है और गलत हुआ है, इसकी निंदा, ये निंदनीय कृत्य है और इस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। जो लोग बोलते थे और नहीं बोल रहे हैं, ये उनके लिए भी निंदनीय विषय है।
विश्व की सबसे बढ़िया नगरी अगर कोई बना करके दिखाएंगे तो वो अयोध्या नगरी होगी।
यानी जिस अयोध्या के नाम पर दो दिन पहले अखिलेश यादव और अवधेश प्रसाद ने लोकसभा में वर्ल्ड क्लास नगरी बनाने का दावा किया था, वो दोनों नेता अपनी ही पार्टी के नेता पर लगे गैंगरेप के आरोप पर खामोश हैं। और इसी खामोशी पर यूपी विधानसभा में सीएम योगी ने जवाब मांगा। Bureau report, news eighteen.
और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज राज्यपालों की दो दिवसीय सम्मेलन की अध्यक्षता करेंगी। राष्ट्रपति मुर्मू की अध्यक्षता में ये सम्मेलन होगा और इस सम्मेलन में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, कई केंद्रीय मंत्री शामिल होने वाले हैं। ये सम्मेलन दो दिनों तक चलेगा। इस सम्मेलन में उच्च शिक्षा में सुधार और विश्वविद्यालयों की मान्यता सहित कई मुद्दों पर चर्चा होने वाली है। आजमगढ़ मंडल के डी आई जी ने माफिया मुख्तार अंसारी की पत्नी अफसा अंसारी समेत पांच सदस्यों के पर इनाम घोषित किया है। सभी के ऊपर पचास पचास हजार का इनाम घोषित किया गया। सभी आरोपी काफी समय से फरार हैं और इसके साथ ही आजमगढ़, मऊ, बलिया के भी फरार दस आरोपियों पर इनाम रखा गया है। पंद्रह फरार अपराधियों पर पचास पचास हजार का इनाम घोषित किया गया है। जौनपुर के खुटहन पुलिस ने चेकिंग के दौरान तीन बदमाशों को गिरफ्तार किया। इनके पास से पिस्टल, दो तमंचा, कारतूस के साथ बाइक भी बरामद की गई। एस पी के निर्देश पर पुलिस चेकिंग अभियान चला रही थी। गाड़ियों की चेकिंग के दौरान पुलिस ने तीनों बदमाश अरेस्ट किया और उनके पास से पिस्टल और दो तमंचा, कारतूस के साथ बाइक भी पुलिस ने बरामद की है। और श्री कृष्ण जन्मभूमि केस में फैसला आने के बाद फिरोजाबाद में हिंदूवादी संगठनों में खुशी जताई और मिठाइयां बांटी। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। कल जिस तरह से कहा गया कि श्री कृष्ण जन्मभूमि केस में फैसला आया और हिंदू पक्ष को सुना गया, कहा गया कि ये सूट जो है वो सुनने लायक है, आगे इस पर ये पूरा केस आगे बढ़ेगा। इसके बाद फिरोजाबाद में हिंदूवादी संगठनों ने खुशी जताई और मिठाइयां बांटी।